Hello everyone, welcome to exam treasury. So एक कॉमन क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट की तरफ से ये पूछा जा रहा है कि सर आ, कैसे क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग स्टूडेंट ऐसे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको लग रहा है कि सर मैंने ये क्वेश्चन जो है गलत कर दिया था, मतलब सही किया था, एनटीए ने उसको गलत कर दिया है। कोई बोल रहा है कि सर मेरा वो, और अलग-अलग स्टूडेंट के अलग-अलग क्वेश्चन हैं। और ये इसलिए क्योंकि जो भी स्टूडेंट उनको लगता है कि मेरा ये क्वेश्चन का ऑप्शन जो एनटीए के द्वारा गलत हो गया, this means NTA का जो आंसर की वो गलत है। तो देखिए जब भी आप, और ये मैं स्पेशली सोशल साइंसेस के केस में बोल रहा हूँ, for specially for topics like history का हो गया, Political Science, सोशोलॉजी, फोर्थ में आप मान के चल सकते हैं फिलॉसफी, फिफ्थ में आपका इकोनॉमिक्स। तो इस टाइप के जितने हैं, मान लीजिए आप इसको सिक्स में ज्योग्राफी भी इंक्लूड कर लेते हैं, डेवलपमेंट एंड लेबर स्टडीज़ भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो सोशल साइंसेस में जितने भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो आपका परफेक्ट फैक्ट बेस्ड होता है, ठीक है, फैक्ट बेस्ड होता है, और दूसरा जो होता है वो थोड़ा सा आपके ऑप्शंस में सब्जेक्टिविटी रहती है। सब्जेक्टिविटी फॉर एग्जांपल अगर मैं आ, सभी के लिए एक, आ, बोलूँ फॉर एग्जांपल ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, ग्लोबलाइजेशन, तो ग्लोबलाइजेशन एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पे हर एक इंडिविजुअल का एक अपना ओपिनियन होता है, और यूजुअली हम जो है प्रोफेसर या सोशोलॉजिस्ट या साइंटिस्ट, पॉलिटिकल साइंटिस्ट उनके ओपिनियन को लेते हैं। अब ग्लोबलाइजेशन पे अगर कोई क्वेश्चन आता है तो ये सब कुछ डिपेंड करता है कि जो प्रोफेसर, जिन टीचर, जिन फैकल्टी ने क्वेश्चन सेट किया है उनके अनुसार से ग्लोबलाइजेशन का क्या अप्रोच रहा है। फॉर एग्जांपल जैसे Political Science में एक क्वेश्चन पूछा गया था regarding end of cold war, end of cold war, तो what are the reason for the end of cold war, तो उसमें बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। अब सपोज कीजिए चार ऐसा फैक्टर्स दे दिया गया है, चार फैक्टर, पांच फैक्टर, जिसमें जो फैकल्टी को लगता है कि नहीं ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर नहीं है और ये चारों इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको दे दिया जाता है एक fall of, even though fall of gold वाला जो कॉन्सेप्ट था वो बहुत पहले हुआ था, लेकिन अगर उन्होंने दे दिया, अब किसी स्टूडेंट को लगता है कि सर ऐसा तो हो सकता है, तो ये सब्जेक्टिविटी जहाँ पे भी आ जाती है आपको उस टाइप के क्वेश्चन को चैलेंज नहीं करना चाहिए। हाँ, फॉर एग्जांपल सोशोलॉजी में एक कॉन्सेप्ट था संस्कृताइजेशन, किसके द्वारा दिया गया है, तो एम एस श्रीनिवास।
तो एम एन श्रीनिवास के बारे में हम लोग बोल सकते हैं कि हाँ इस टॉपिक में तो यही हैं जिन्होंने वो क्वाइन किया है। वैसे ही अगर मान लीजिए कोल्ड वार किसने क्वाइन किया है, या फिर मान लीजिए बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हो जाते हैं, तो वहाँ पे आप जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होता है उसमें चैलेंज करना ज़्यादा आसान होता है। और यहाँ पे अगर फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, जैसे कि ये क्वेश्चन पूछा गया था पार्लियामेंट पे अटैक कब हुआ था, तो वहाँ पे 2013 दिया गया है Political Science में, तो आप इस टाइप के क्वेश्चन को चैलेंज कर सकते हैं क्योंकि पार्लियामेंट अटैक 2013 में नहीं हुआ था, ठीक है। तो आप इस टाइप के क्वेश्चन को चैलेंज कर सकते हैं। For but then for example अगर मान लीजिए ये पूछ दिया जाता है क्वेश्चन में, अगर ये रहता राइज ऑफ बीजेपी, ठीक है, तो rise of BJP can be various, can lead to various factors, can be due to various factors. लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि ऐसे क्वेश्चन में जो जिस फैकल्टी ने, जिस टीचर ने जो ऑप्शंस को चूज़ किया है कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, ज़रूरी है कि आपके रिस्पॉन्स भी उस टीचर के फैक्टर्स से मैच करना चाहिए। आपको, आपका अगर वो मिसमैच हो जाता है तो और आप इस टाइप के क्वेश्चन को चैलेंज करते हैं तो उसका कोई यूज़ नहीं है। तो सब्जेक्टिविटी जहाँ पे भी आता है तो आपको रिस्ट्रेन करना है उन सारे क्वेश्चन को चैलेंज करने में। हाँ, जहाँ पे भी आपके फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जहाँ पे आप एक, आप बोल सकते हैं जहाँ पे पता चलता है कि हाँ ये फैक्ट है, ये इन्फॉर्मेशन बेस्ड है, यहाँ पे आप डाल सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन को जब आप चैलेंज करना चाहते हैं तो आपको वहाँ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना पड़ेगा। जहाँ पे सब्जेक्ट ऐसे ओपिनियन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, ओपिनियन बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पे आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। फैक्ट बेस्ड के में आप बोल सकते हैं कि इस, अगर सपोज कीजिए क्वेश्चन है कि एंड ऑफ वार या कुछ किसी भी बुक को ले लीजिए, ठीक है, एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर किसके द्वारा लिखा गया, तो इस चीज़ को चैलेंज नहीं किया जा सकता है। लेकिन ये बोला जा सकता है कि can it be said that yes former prime minister Manmohan Singh can be said to be accidental prime minister, और चार पांच ऑप्शन दे दिए गए। तो ये सब्जेक्टिविटी आ जाती है जहाँ पे opinion different person to person vary कर सकता है, और प्लस आपको ऐसे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट कुछ मिलेगा ही नहीं। जहाँ पे आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट नहीं मिल रहा है तो फिर आपके चैलेंज करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप वैसे क्वेश्चन को चैलेंज कीजिए जिसके पास आपके ठोस सबूत हो, डॉक्यूमेंट्स हो, बुक्स हो, आर्टिकल हो, जिसको आप अपलोड करके जो है आप बता सकते हैं कि हाँ जो एनटीए के जो ऑफिशियल आंसर की है वो इनकरेक्ट है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि लास्ट ईयर भी हमने देखा था बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जिन्होंने ये मिस्टेक कर दिया और इसके कारण उनका जो है एक्सेप्ट नहीं होता है।
प्लस ये भी है कि एनटीए आपको नहीं बताएगा कभी कि आपके आंसर जो हैं, जो भी आपने चैलेंज किया है वो एक्सेप्ट होता है या रिजेक्ट होता है, नॉट एक्सेप्ट होता है। तो इसलिए ऐसे क्वेश्चन को चैलेंज करना जो सब्जेक्टिविटी में फॉल नहीं करता, जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, जहाँ पे आपके पास सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है और आप उसको चैलेंज कर सकते हैं और ये एविडेंटली सबको विजिबल हो सकता है कि हाँ ये क्वेश्चन तो इनकरेक्ट है, जो ऑफिशियल आंसर की है इनकरेक्ट है। क्योंकि हम लोग को हमेशा लगता है कि अगर मेरा आंसर गलत हो गया दिस मीन्स एनटीए का आंसर गलत है, तो उस चीज़ में थोड़ा सा बचना है, ठीक है। और जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको कोई भी परेशानी है तो आप लोग 8448878849 पे कॉल या मैसेज करके आप जो अपने क्वेश्चन क्वेरी जो भी है पूछ सकते हैं and will be helping you as soon as possible. और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें सो that जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो सारा आपको मिलता रहे। So thank you, we wish you all the very best.